विक्रम फिर से बेताल को पकड़ने में कामयाब हो जाता है। उनके छठे पड़ाव की ओर जाते हुए बेताल ने अपने पीछे से गुजरते हुए एक कार देखी। तभी उसने विक्रम से कार से जुड़ी एक पहेली पूछने का फैसला किया। जल्द ही वे छठे पड़ाव पर पहुँच गए और बेताल ने विक्रम से पहेली पूछी। आइए जानते हैं कि क्या है यह पहेली। छठी पहेली, राउंड ट्रिप। ज्योति ने हाल ही में एक नई कार खरीदी है और वह बहुत उत्साहित है। उसने मुंबई से बेंगलुरु और बेंगलुरु से मुंबई अकेले सड़क यात्रा पर जाने का फैसला किया है। वह पूरे राउंड ट्रिप के लिए 60 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से गाड़ी चलाना चाहती है। ज्योति बेंगलुरु पहुँचती है और पाती है कि इस यात्रा के दौरान उसकी औसत गति केवल 30 किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि ज्योति राउंड ट्रिप के लिए अपनी औसत गति 60 किलोमीटर प्रति घंटा तक बढ़ाना चाहती है तो वापसी यात्रा के लिए उसकी औसत गति क्या होनी चाहिए? विक्रम इस पहेली के बारे में सोचने लगता है। थोड़ा सोचने के बाद वह बेताल से कहता है कि वह इसका जवाब नहीं दे सकता, क्योंकि उसे मुंबई और बेंगलुरु के बीच की दूरी का पता नहीं है। बेताल उड़कर पास के एक पेड़ पर चला जाता है और विक्रम बेताल को उड़ता देखकर हैरान हो जाता है। बेताल हंसने लगता है और कहता है कि <laughs> विक्रम, इस पहेली का जवाब देने के लिए आपको मुंबई और बेंगलुरु के बीच की दूरी जानने की जरूरत नहीं है। चलिए मैं आपको इसका जवाब समझाता हूं। मान लीजिए कि ज्योति को एक तरफ से 30 किलोमीटर की दूरी तय करने की आवश्यकता है। क्योंकि ज्योति की औसत गति 30 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसलिए वह अपनी संपूर्ण यात्रा का पहला आधा हिस्सा एक घंटे में पूरा करेगी। अब ज्योति 60 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से अपनी संपूर्ण यात्रा पूरी करना चाहती है, जिसका अर्थ है कि उसे संपूर्ण यात्रा को एक ही घंटे में पूरा करना होगा।
लेकिन वह पहले ही अपनी यात्रा के एक घंटे का उपयोग कर चुकी है, इसलिए वह कितनी भी तेजी से लौटती है, उसका कुल समय हमेशा एक घंटे से अधिक ही होगा। इस प्रकार इस पहेली का उत्तर यह है कि ज्योति एक घंटे में अपनी संपूर्ण यात्रा पूरी करने के लिए औसत गति को 60 किलोमीटर प्रति घंटे तक कभी नहीं बढ़ा पाएगी। बेताल की बुद्धि से विक्रम बहुत प्रभावित होता है, लेकिन उसे चिंता इस बात की थी कि अब उसे एक बार फिर से बेताल को पकड़ना होगा।